हेलो एवरीवन, आज है 27 अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Zomato के बारे में। और आज के दिन इस कंपनी के बारे में बात करना बनता भी है। इसके आईपीओ को बम्पर रिस्पॉन्स मिला था, शेयर भैया भागते चला गया, भागते चला गया, भागते चला गया। आईपीओ प्राइस पर अब आके अटका है ये शेयर। 76 रुपीस का इसका आईपीओ प्राइस था। उसके बाद हमने भैया बड़ा जंप यहां पर देखा, बड़ी आग उगलते हुए इस शेयर को देखा, लेकिन दोबारा एक भयंकर गिरावट से ये गुजर रहा है और अभी उसी लेवल पर आ चुका है जहां से ये शुरू हुआ था। 76 रुपीस का इसका आईपीओ प्राइस था, अब दोबारा उससे नीचे ट्रेड कर रहा है। आज भी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Zomato में चल क्या रहा है, मौका है कि नहीं खरीदारी का। तो देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। एक महीने में देखें तो एक महीने में छः परसेंट के आसपास ही गिरावट है। एट्टी सिक्स रुपीज़ से लगातार टूट रहा है ये। इवन एक साल की मैं बात करूं तो एक साल में आप देखो आईपीओ को अच्छा रिस्पांस मिला था, बड़े प्राइस पे खुला था इसका आईपीओ, काफ़ी बड़े प्राइस पे 132 के आसपास। फिर बाद में धीरे धीरे थोड़ा बहुत स्टेबल रहा, फिर एक झटके में तेज़ी दिखाई, 160 के करीब पहुंचा, लेकिन उसके बाद कुछ अच्छा नहीं चल रहा है इस कंपनी के लिए। लगातार ये टूट रहा है, लगातार, और अब पहुंच चुका है आईपीओ प्राइस पर। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो मैंने कहा था कि Zomato के आईपीओ को आप सब्सक्राइब कर सकते हो, लेकिन लेकिन लिस्टिंग गेन के लिए ही। और मैंने ये भी कहा था उसके बाद कि मैं इसको तब खरीदूंगा जब ये आईपीओ प्राइस पे मुझे मिलेगा, और अब ये उस पर पहुंच भी चुका है। तो मेरे हिसाब से हाँ, मैं अपनी उस बात पे कायम हूँ कि अगर आईपीओ प्राइस पे आएगा तो खरीदारी के मौके बनेंगे। और अगेन मैं कह दूं, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, क्योंकि ये बहुत रिस्की शेयर है और बहुत हैवीली बेट ले रहा है बहुत सारी चीज़ों पर। Zomato की मैं बात करूं तो देखो, कंपनी अभी भी प्रॉफिट में नहीं है। और देखो, जब तक स्टार्टअप्स की मैं बात करूं, देखो तो, तो देखिए स्टार्टअप्स को ना हैवीली फंडिंग मिल रही है। कोई भी स्टार्टअप्स अगर आप देखो तो अब तक बहुत बढ़िया फंडिंग मिल रही थी, वीसी से और भी फंड हाउसेस से काफ़ी अच्छी इनको फंडिंग मिल रही थी, ठीक है, भले ही वो प्रॉफिट में हो या ना हो, ठीक है। लॉस करने वाले भी भैया बड़े बड़े प्राइस पर ये फंड उठा रहे थे, ठीक है। लेकिन जब कोई भी कंपनी Stock Market में लिस्ट होती है ना, तब सिचुएशन बदल जाती है। तब कोई ये नहीं देखता है कि भैया क्या फ्यूचर हो सकता है, तब ये देखता है कि भैया अच्छा करंट क्या है, कंपनी पैसा कमा रही है कि नहीं कमा रही, क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, कंपनी हर क्वार्टर में हर साल में अच्छा प्रॉफिट निकाल रही है कि नहीं निकाल रही। अगर वो नहीं निकालती है तो मार्केट उसको नीचे की तरफ पटकता है, ठीक है। और ये सच्चाई है, कोई भी स्टार्टअप्स अगर पैसा नहीं कमाएगी तो याद रखिए मार्केट उसको पछाड़ेगा, गिराएगा नीचे।
जब तक वो वापस पैसा कमाना शुरू नहीं करता। और ये कहानी स्टार्टअप्स की है। कुछ कंपनी ऐसी भी है जो पैसा नहीं भी कमा रही है, लेकिन फिर भी एक ब्रांड वैल्यू और एक बहुत बड़े पर्सपेक्टिव के ऊपर चलते कि अच्छा ये होने वाला है, ये बड़ा गेम है, तो उस पर चल जाती है बहुत सारी कंपनियां। लेकिन स्टार्टअप्स में वो नहीं है। हाल फिलहाल में जितने भी आईपीओज आए हैं, जो भी कंपनी लिस्ट हुई है, अगर वो पैसा नहीं कमा रही है तो उसके आईपीओ के बाद में आपने सिर्फ और सिर्फ गिरावट देखी होगी। आईपीओ के बाद आईपीओ में अच्छा रिस्पॉन्स मिल गया होगा डेफिनेटली, लेकिन उसके बाद गिरावट ही देखी होगी। चाहे पेटीएम की बात करें या भैया चाहे हम Zomato की बात करें, चाहे और भी पॉलिसी बाजार कंपनियों की बात करें, ये चीज़ देखने को मिली है कि अगर पैसा नहीं कमाओगे मार्केट आपको पछाड़ेगा, गिराएगा, और ये सच है। यहाँ पर Zomato की मैं बात करें जाऊँ तो Zomato बहुत सारी चीज़ों में बड़ी बेट ले रहा है। जैसे कि 10 मिनट डिलीवरी वाली अगर हम बात करें तो फूड डिलीवरी गुरुग्राम में शुरू होने वाली है एम्प्लॉय वगैरह के लिए। इतना ही नहीं, और देखिए अगेन ये जो 10 मिनट डिलीवरी वाला जो कॉन्सेप्ट है वो सभी चीज़ों पे नहीं होगा। कुछ कुछ जो चीज़ें हैं जो गर्म करके बनाई जा सकती है, जैसे कि इंस्टेंट नूडल्स हो गया, पोहा हो गया, ब्रेड ऑमलेट हो गया, मोमोज हो गया, बिरयानी हो गया, कॉफ़ी हो गया, चाय हो गया, पिज़्ज़ा जैसी चीज जो चीज़ें हैं वो है जो आपको 10 मिनट में डिलीवर करेंगे, ठीक है। अगर आप सब्जी बोलोगे तो वो डिलीवर नहीं होने वाली है, ठीक है। तो वो चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और Zomato का एक जगह और बड़ा निवेश है, वो है ब्लिंकिट, जो पहले ग्रोफर्स हुआ करता था, अब वो ब्लिंकिट है। ब्लिंकिट भी 10 मिनट में ग्रोसरी डिलीवर करता है। Zomato की ये जो डिलीवरी है ना, फास्ट डिलीवरी वाली सिस्टम, ये डेफिनेटली गेम चेंजर है। लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ Zomato ही कर रहा है। अगर मैं ब्लिंकिट की बात करूं, अगर मैं अगर मैं बात करूं तो भैया ज़ेप्टो भी कर रहा है ग्रोसरी में। अगर हम बात करें तो ज़ेप्टो भी कर रहा है, ओला डैश भी कर रहा है यहाँ पर, और भी कई छोटी मोटी कंपनी है जो आपको जल्दी सामान डिलीवर करती है। और फूड्स में अभी Zomato कर रहा है, आ, आ, आने वाले दिनों में स्विगी भी लेकर आएगा इसको, ठीक है। यहाँ पर अगेन ये जो दाव है ना इनका, वो अच्छा भी हो सकता है और ख़राब भी हो सकता है इनके लिए, क्योंकि देखो अभी Zomato प्रॉफिटेबल नहीं है। अभी ये दोनों ही कंपनियां अपना पैसा जला रही है, बर्न कर रही है। और देखो जो कस्टमर्स होते हैं ना, वो हमेशा अट्रैक्ट होते हैं डिस्काउंट के पीछे। जिस दिन हैवी डिस्काउंट देना बंद कर दिया इन्होंने, कस्टमर चले जाएंगे इनके, और ये सच्चाई है। और हैवी डिस्काउंट ये बंद नहीं कर सकते, और हैवी डिस्काउंट देने की वजह से कंपनी प्रॉफिट में भी नहीं आ पा रही है। तो ये बहुत बड़ी दिक्कत है इनके लिए। तो सोल्यूशन क्या है? तो आने वाले समय में शायद ये एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि देखो अभी ये जो फूड वाला जो स्पेस है, डिलीवरी वाला जो, जो स्पेस है, वो स्विगी और Zomato ने कैप्चर करके रखा हुआ, ठीक है। आने वाले समय में हो सकता है कि, कि दोनों एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे आ जाए और ये जो डिस्काउंट वाला है वो धीरे धीरे कम करे और दोनों ही प्रॉफिट कमाना शुरू करे। लेकिन ऐसा होगा कि नहीं वो कहना मुश्किल है। वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा हाई है, 2,36,000 करोड़ से भी ज़्यादा के इसके वॉल्यूम नज़र आ रहे हैं। Zomato प्रॉफिट में नहीं है।
63 करोड़ का लॉस हुआ है दिसंबर क्वार्टर में, मैं मानूंगा कि अच्छा है, क्योंकि इससे पहले हर क्वार्टर में 400 करोड़ के आसपास का लॉस ये कंपनी करती थी। रेवेन्यू में इजाफा हो रहा है, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इनके अगर मैं रेवेन्यू की तरफ आपको ले चलूं तो इनके रेवेन्यू जो थे वो 2021 में 1713 करोड़ के पूरे साल में रेवेन्यू थे। अब कंपनी एक ही क्वार्टर में 1000 करोड़ का रेवेन्यू कर रही है। फाइनेंशियल ईयर 2022 में 4000 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन कंपनी प्रॉफिट में नहीं होगी, कंपनी 22 में भी लॉस में ही होने वाली है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि लॉस कम हो आने वाले दिनों में। Zomato में खरीदारी के सही मौके के शेयर ओवरबोट जोन में नहीं है। 84% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो, ठीक है। Zomato को लेकर मेरी एक ही कमेंट्री है, जैसे कि मैंने पहले भी कहा था, हर बार मैं ये चीज़ कह चुका हूं कि मैं तब तक पैसा नहीं डालूंगा जब तक मुझे ये आईपीओ प्राइस पे नहीं मिल जाता। अब मिल चुका है तो डेफिनेटली मैंने, मैंने हल्की सी बाइंग करी है Zomato में, और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि अगर थोड़ा और करेक्शन आता है तो थोड़ा और नीचे के लेवल पर मैं ख़रीदारी की कोशिश करूंगा, और वो लॉन्ग टर्म के लिए होगा। लॉन्ग टर्म मतलब एटलीस्ट एक साल के लिए होगा, क्योंकि मुझे लगता है कि कंपनी प्रॉफिटेबल होनी चाहिए कुछ वक्त में। हालांकि बहुत मुश्किल रोड है इनके लिए और बहुत ही रिस्की बेट है ये। अगेन मैं नहीं कहूँगा आपसे कि आप भी ये करिए, अपने हिसाब से सोचिए कि आपको क्या करना है Zomato में। मेरे कहे अनुसार मत जाइएगा अगेन, क्योंकि मैं, मैं रिस्क ले सकता हूँ, मेरा हल्का निवेश होगा यहाँ पर, आप भारी निवेश लेकर बैठ जाओगे तो देखो मैं एक रिस्क ले रहा हूँ और मुझे लगता है कि पोटेंशियल है इस कंपनी में, और आने वाले समय में कंपनी भी जानती है कि भैया प्रॉफिट तो इनको कमाना ही पड़ेगा, और कंपनी उस दिशा में काम भी कर रही है। तो देखते हैं क्या होता है। ओवरऑल इतना ही कहूँगा, मैं एक साथ पैसा नहीं डालूंगा, मैं धीरे धीरे थोड़ी बहुत क्वांटिटी ऐड करूंगा और वेट करूंगा कि अगर 100 रुपये के आसपास पहुंचे तो वहां से मैं प्रॉफिट लेने की कोशिश करूंगा उस लेवल पर। तो वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल वगैरह पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Zomato के बारे में क्या सोचना है वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.